इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे मजीद कुछ अब्रिवियेशन से मतलिक अब्रिवियेशन हमारे पस क्या होता है किसी भी लव्ज या फ्रेज की छोटी फॉर्म या उसका मुखफिफ चले हम शिरू करते हैं आपने भी मेरे साथ पढ़ना है नमबर वन बी बी सी ये अब्रिवियेशन है ब्रिटिश ब्रॉटकास्टिंग कॉर्परेशन ब्रिटिश ब्रॉटकास्टिंग कॉर्परेशन भी हमने ब्रिटिश का लिया broadcasting का लिया और corporation का लिया और यहां पर जब मुखफफ बना लिया वो था बी-बी-सी बिलकुल ठीक number two B.C अब B.C जो है वो हमारे पास मुखफफ है या abbreviation है before Christ का before Christ B हमने before से लिया और C हमने Christ से लिया और abbreviation क्या बन गया B.C number three B और आगे क्या है com B.com B.com हमारे पास अब्रिवियेशन है bachelor of commerce bachelor of commerce B हमने लिया है bachelor से और commerce से हमने क्या लिया है com तो यह जो अब्रिवियेशन बन गया यह क्या है B.com number four B.D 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 हमारे पास अब्रिवियेशन है basic democracy basic democracy अब B हमने basic से लिया D हमने democracy से लिया और B.D अब्रिवियेशन बन गया number five B.D.S B.D.S हम यहाँ पर अब्रिवियेशन का जब हम इसमाल करते हैं तो हम दर्मियान में full stop की तरहां जो dots हैं उनका इसमाल करते हैं यानि हर लफ़ को एक दूसरे से अलग कर रहे होते हैं जैसा कि यहाँ पर है B.D.S यह हमारे पर अब्रिवियेशन है Bachelor of Dental Surgery Bachelor of Dental Surgery B हमने bachelor से लिया D हमने dental से लिया और S सर्जरी से लिया और यह बन गया Bachelor of Dental Surgery यानि B.D.S number six B.E B.E हमारे पास अब्रिवियेशन है Bachelor of Engineering Bachelor of Engineering B हमने bachelor से लिया और E हमने engineering से लिया और B.E अब्रिवियेशन बना दिया number seven B.E.D B.E.D अब B और E.D हमारे पास B.Ed हमारे पास क्या है Bachelor of Education Bachelor of Education B हमने bachelor से लिया है और E.D जो यहां पर है वो हमने education से लिया है तो यह बन गया B.E.D यानि जो हम आब तर पर B.E.D का लवज इस्तेमाल कर रहे होते हैं वो यह है जिसका मतलब है Bachelor of Education Number 8 B.F B.F यह अब्रिवेशन है Brought Forward का Brought Forward B हमने लिया Brought से और F हमने लिया Forward से और B.F अब्रिवेशन बना दिया Number 9 B.I.S.E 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 हमारे पास अब्रिवेशन है Board of Intermediate and Secondary Education Board of Intermediate and Secondary Education B हमने लिया Board से I हमने लिया Intermediate से S हमने लिया Secondary और E हमने लिया Education से तो B.I.S.E अब्रिवेशन बन जाता है किसका Board of Intermediate and Secondary Education Number 10 B.O.L B.O.L किसका अब्रिवेशन है Bachelor of Oriental Languages Bachelor of Oriental Languages B.O.L का B हमने Bachelor से लिया O का मतलब है Oriental और L मीन्स Languages और ये अब्रिवेशन बन गया B.O.L मजीद कुछ अब्रिवेशन पढ़ते हैं Number 11 B.SC B.SC यहां पर आप देख सकते हैं C छोटा है तो ये एक लवज हो गया B.SC का मतलब होता है Bachelor of Science Bachelor of Science यहां पर B हमने लिया है Bachelor से और S.C. हमने लिया है Science से यानि Bachelor of Science यहां पर आप देख सकते हैं ये S और C है ये हमने Science से लिया और B हमने Bachelor से लिया और ये अब्रिवेशन बन गया Number 12 C और C के उपर आप देख सकते हैं छोटा सा नुकता सा है तो इसका मतलब होता है Centigrade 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 जो है वो Temperature के लिए इस्तमाल किया जाता है यानि जब आप Temperature चेक कर रहे हों Number 13 CANT CANT हमारे पास जो अब्रिवेशन है वो है Cantonment का Cantonment Cantonment अब यहां पर आप देख सकते हैं कि CANT हमने शुरू से लिया है इसके यहां से और एक टी हमने end वाला लिया और यह अब्रिवेशन बन गया CANT CANT अब्रिवेशन क्या कहते हैं मुखफफ को कहते हैं यानि शॉर्ट फॉर्म को Number 14 C slash A C slash A यानि यहां पर dot नहीं है यहां पर slash है C slash A का मतलब होता है Current Account Current Account C यानि current का हमने C लिया Account का हमने A लिया और यह C dash A बन गया यानि current account Number 15 C dot A C dot A C A हमारे पास अब्रिवेशन है Chartered Accountant का Chartered Accountant Chartered से हमने C लिया Accountant से A लिया और यह क्या बन गया C A यानि Chartered Accountant Number 16 C A P T dot C A P T और फिर क्या है dot यानि एक ही word है यह यह अब्रिवेशन है Captain का Captain Captain का C A P T लिया और यह मुखफ़ बन गया C A P T Captain का Number 17 C dot B dot R C dot B dot R अब्रिवेशन है Central Board of Revenue Central Board of Revenue C हमने Central से लिया B हमने Board से लिया और R हमने Revenue का लिया और यह अब्रिवेशन बन गया C B R Number 18 C D A C dot D dot A C D A हमारे पास अब्रिवेशन है Capital Development Authority Capital Development Authority C हमने Capital से लिया D हमने Development से लिया और A हमने Authority से लिया और यह क्या बन गया C D A यानि इसका मुखफ़ Number 19 C D R Cader Cader अब यह इस Cader का क्या मतलब होता है Commander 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 का हमारे पास अब्रिवेशन क्या है C D R और डॉट आखिर में Number 20 C D R E और एक नुकता यहां पर तो C D R था यहां पर C D R E है और इसका क्या मतलब है Commodore Commodore यह Army के ranks होते हैं उनका अब्रिवेशन है Commodore और Commander यह थे कुछ अब्रिवेशन जिन से मतलिक हमने पढ़ा अब आप इस वीडियो को दुबारा देखें और इन अब्रिवेशन को याद करने की कोशिश कीजिए